सूखे झींगे की सब्ज़ी बनाने की विधि। पहले इसके ऊपर का जो ये हिस्सा होता है, यानी कि सर वाला, इसे हम हाथ से तोड़कर हटा देंगे और फिर हल्का गर्म पानी में इसे हम बॉईल करेंगे। इस बीच इधर पैन में हम ऑयल का ऐड करेंगे और फिर इसमें अब प्याज, नमक डालकर पहले इसे हम सौटे करते हैं। अदरक लहसुन का पेस्ट, इसके बाद अब हल्दी डालकर कुछ देर और सौटे करेंगे ताकि इसका कच्चापन जो है पूरी तरह मर जाए। और अब हम इसमें डालेंगे ये टमाटोस यानी कि टमाटर, धनिया पाउडर, ज़ीरा पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा पानी भी हम ऐड करेंगे। अब इसमें हम खटास के लिए इमली का पानी और सादा पानी उबाला हुआ झींगा भी डालकर अच्छे से हम इसे मिक्स कर लेते हैं। कुछ देर कुक करते हैं इसे, यानी कि इसे पकाते हैं ताकि ये इसमें अच्छे से मिक्स होकर पक जाए। नमक थोड़ा ऐड करेंगे और ग्रेवी गाढ़ा होने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे ये फ्रेश हरा धनिया की पत्तियाँ गार्निशिंग के लिए। और देखिए ये तैयार है। तो बस अब चावल या फिर फुल्का दोनों के साथ आप इसका मज़ा ले सकते हैं।